हेलो बच्चों, ये जेईई मेन 2023 का क्वेश्चन है, थर्टी फर्स्ट जैन शिफ्ट वन का। In a medium the speed of light wave decreases to 0.2 times to its speed in free space. Free space का मतलब बच्चों यहाँ पे वैक्यूम हो गया, मतलब स्पीड ऑफ लाइट की बात हो रही है, three into ten to the power eight की बात हो रही है। The ratio of relative permittivity to refractive index of the medium is x is to one, the value of x is, x पूछा गया, बट यहाँ पर रिलेटिव परमिएबिलिटी हम लोग को दिया हुआ है, तो हम लोग को रिलेटिव परमिएबिलिटी दिया हुआ है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, तो म्यू आर हम लोग को वन दिया हुआ है, ठीक है। एंड हम लोग को जो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग बोला गया कि जो मीडियम में स्पीड होगा ना वो zero point two times of speed of light in free space होगा, that is सी होगा, सी हो गया speed of light in free space, okay. And refractive index को क्या डिफाइन करते हैं हम लोग, देखिए, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मैं एन से डिनोट कर रहा हूँ और इसको डिफाइन किया जाता है speed of light in vacuum और free space upon speed of light in medium, ठीक है। तो अगर मुझे यहाँ से चाहिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का वैल्यू, तो मैं क्या करूँगा, तो C upon speed of light into zero point two multiply करते ही यहाँ से आपको एन का वैल्यू कितना मालूम हो जाएगा, one upon zero point two. अब जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ से ये फाइव आ जाएगा, ओके। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग को मालूम हो गया। अब स्पीड ऑफ लाइट का जो फॉर्मूला होता है, देखिए ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चैप्टर में आप पढ़ेंगे जब डेरिवेशन करेंगे तो ये आपको मिलेगा mu naught into epsilon naught, ठीक है। अब relative permeability is equal to क्या लिखते हैं हम लोग, तो relative permeability is equal to होता है मीडियम का परमिएबिलिटी अपॉन फ्री स्पेस का परमिएबिलिटी। तो यहाँ से मीडियम का परमिएबिलिटी आ जाएगा रिलेटिव इनटू फ्री स्पेस का, ठीक है। उसी टाइप से एप्सिलॉन आर निकालेंगे तो एप्सिलॉन आर क्या होगा, epsilon of medium upon epsilon naught of free space. तो एप्सिलॉन यहाँ से मालूम हो जाएगा epsilon naught into epsilon R, ठीक है। तो ये अपने को एप्सिलॉन आर और म्यू, म्यू आर मालूम हो गया। तो अब अगर हमें स्पीड चाहिए तो हम लोग क्या लिखें, तो वन अपॉन, देखिए one upon root over mu R into epsilon R, okay. तो वन अपॉन, अब यहाँ से आप रखिए सारी वैल्यूज़ को तो आपको देखिए क्लियर हो जाएगा म्यू आर, एक मिनट रुकिए, ये जो है ये मीडियम का होता है, है ना, तो ये मीडियम का होगा तो आप मीडियम के लिए रखेंगे एप्सिलॉन इंटू म्यू, तो यहाँ पे एप्सिलॉन की जगह पर क्या रखेंगे, epsilon naught into epsilon R and mu R into mu naught, ये रखेंगे आप, ठीक। अब यहाँ से हम लोगों को ये, ये जो टर्म्स है ना एप्सिलॉन नॉट और म्यू नॉट है ना रूट के अंदर, अब ये अपने को सी मालूम है तो इसको हम लोग सी से रिप्लेस कर देंगे। देखिए v is equal to C upon, ये क्या बचेगा रूट में, अब सिर्फ ओनली रूट में रिमेनिंग रहेगा Mu R into epsilon R, ठीक है। हम लोग को बस सिर्फ इतना ही अब रिमेनिंग रहेगा बच्चों। अब यहाँ पर भी देखिए तो आपको ये जो चीज़ें हैं, वी वाला ये मालूम है 0.2 सी और ये सी हो गया यहाँ से। इसमें भी आपको ये मालूम है म्यू आर का वैल्यू 1 है, ये एप्सिलॉन आर हो गया, तो सी से सी आप कैंसिल कर दीजिए, ठीक है। तो सी से सी कैंसिल हो गया, तो 0.2 is equal to 1 upon root over epsilon R, है ना। अब आप क्या करेंगे तो यहाँ लिखेंगे root over epsilon R is equal to 1 upon 0.2 and 1 upon 0.2 को हम लोग क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो आप लिखेंगे एप्सिलॉन आर रूट के अंदर is equal to refractive index. अब बोथ साइड में स्क्वेयरिंग कर दीजिए, क्योंकि यही तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था, देखिए हम लोगों ने निकाला अभी। तो यहाँ से आप जैसे बोथ साइड में स्क्वेयरिंग करेंगे तो स्क्वेयरिंग करते ही epsilon R is equal to N square, ठीक है, एन स्क्वायर आ गया, ठीक। अब साथ में ना एक, एक चीज़ हम लोग और कर सकते हैं कि यहाँ पे अभी 1 नहीं रख करके ना अभी आप साथ में लेके चलते रहिए इसको, लास्ट में इसको हम चेंज कर देंगे, 1 रख देंगे लास्ट में। तो यहाँ पे म्यू आर लेके चलो अभी आप, ठीक है। तो म्यू आर, म्यू आर, ठीक है, म्यू आर। अब यहाँ पे ये म्यू आर हो गया, हमें चाहिए एप्सिलॉन आर अपॉन एन, तो आप एक एन लेके इधर आ जाइए, 1 मतलब दो एन स्क्वायर है ना, मतलब एन स्क्वायर है तो यहाँ पे एक एन इधर लेके चले जाइए और एक इधर लेके चले जाइए, ओके, और ये एन बाई म्यू आर हो जाएगा। अब यहाँ से हम लोगों को एन का वैल्यू मालूम है कि 5 है, अभी जस्ट फाइंड किया था हम लोगों ने, देखिए एन का वैल्यू 5 मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है, और म्यू आर का वैल्यू गिवन है 1, तो यहाँ से एप्सिलॉन आर अपॉन एन मतलब relative, uh, permittivity upon refractive index का जो वैल्यू, uh, रेशियो है वो फाइव इज टू वन है, जो कि एक्स बाई वन के बराबर होना चाहिए, ऐसा बोला है क्वेश्चन में। तो यहाँ से कंपैरिजन करने के बाद एक्स कितना आया, 5 आया बच्चों। तो यहाँ पे एक्स का जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा 5, तो 5 पुट कर दीजिए।